Chapter 11 understanding quadrilateral brain teaser की एक्सरसाइज का ये सेकंड क्वेश्चन है। A B C D J parallelogram, एक ए बी सी डी हमें पैरेललोग्राम दे रखा है, A P bisect angle A और C Q bisect angle C, ठीक है। जो ए पी है वो एंगल ए को बाइसेक्ट करता है और सी क्यू एंगल सी को बाइसेक्ट करता है। P lies on C D, जो पी पॉइंट है वो सी डी पे है और Q lies on A B, जो क्यू पॉइंट है वो ए बी पर है। शो करना है हमने A P parallel to C Q और A Q C P is a parallelogram. ऐसे तो समझ नहीं आएगा, आप फिगर देखेंगे, फिगर देख के आपको समझ में आ जाएगा। देखो ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है। अब क्या है, जो ये ए पी है, ए से लेके पी तक, ये ए पी जो लाइन है ये क्या करती है, एंगल ए को बाइसेक्ट करती है, यानी कि हाफ हाफ में डिवाइड कर देती है। इसको मैंने एंगल वन मान लिया, इसको एंगल टू मान लिया, यानी कि जो ए पी जो लाइन सेगमेंट है वो हाफ हाफ करती है इसको एंगल को, यानी कि एंगल वन और एंगल टू क्या हो जाएँगे, इक्वल हो जाएँगे। ऐसी जो सी क्यू है वो क्या करती है, एंगल सी को हाफ हाफ डिवाइड कर देती है, बाइसेक्ट कर देती है। इसको मैंने एंगल थ्री मान लिया, इसको एंगल फोर मान लिया, यानी कि angle three equal to angle four, ठीक है। और ये एंगल फाइव मान रखा है, ये सिक्स और ये सेवन। देखो इसका कैसे यूज़ करेंगे आगे हम। अब देखो क्या है भाई, देखो सबसे पहले हमें ये पता लग गया कि ये एंगल वन और एंगल टू इक्वल है, तो हमने यहाँ पे लिख लिया angle one equal to angle two, ये गिवन है। ऐसी angle three equal to angle four ये भी गिवन है, क्योंकि ये इनको बाइसेक्ट कर रहे हैं एंगल को, ठीक है। आप देखो कैसे प्रूव करना है कि A P parallel to C Q और A Q C P is a parallelogram. अब A B C D J parallelogram, बिल्कुल ठीक है बात, ये गिवन है। और angle A equal to angle C हो जाएगा, angle A equal to angle C, ये पूरा एंगल ए यानी कि वन प्लस टू और ये थ्री प्लस फोर, ये पूरा एंगल ए पूरा एंगल सी के इक्वल होएगा। क्यों होएगा? क्योंकि जो पैरेललोग्राम होता है उसके अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं। तो हम यहाँ पे रीजन लिखेंगे अपोजिट एंगल ऑफ पैरेललोग्राम। तो इसका दोनों को हम हाफ कर देंगे, इसका भी हाफ कर दिया और इसका भी हाफ कर दिया, दोनों को टू से डिवाइड कर दिया दोनों साइड। तो हाफ ऑफ एंगल ए मैंने क्या ले लिया, वन, ठीक है, क्योंकि ये दोनों इक्वल हैं। इसका हाफ करेंगे तो क्या ले लिया, एंगल वन ले लिया, और इसका half of angle C, half of angle C ले लिया मैंने थ्री, ठीक है। लेने को तो दोनों भी ले सकते हैं, चाहे टू रख लिख लो यहाँ पे, चाहे यहाँ पे फोर लिख लो, मगर हमने यहाँ पे वन लिया है, यहाँ पे थ्री लिया है। क्यों लिया है? क्योंकि ये, ये एक ट्रायंगल ये होगी, एक ट्रायंगल ये होगी, इन दोनों ट्रायंगल को हम क्या करेंगे, हम कॉन्ग्रुएंट प्रूव करेंगे अब, ठीक है। Angle one equal to angle three हो गया। अब now in triangle A D P, A D P एक ट्रायंगल ये है और C B Q, C B Q दूसरी ये है, ठीक है। इन दोनों को हम कॉन्ग्रुएंट प्रूव करेंगे, हमारा क्वेश्चन हो जाएगा। तो angle one equal to angle three अभी भी प्रूव किया हमने, angle one equal to angle three ये प्रूव किया है। Angle five equal to angle six, क्यों भाई एंगल फाइव इक्वल टू, ये भी क्या है भाई, ये जो बड़ा जो पैरेललोग्राम बन रहा है, अपोजिट एंगल है पैरेललोग्राम के, वो इक्वल है अपोजिट एंगल ऑफ पैरेललोग्राम। और A D equal to C B, A D equal to C B, ये भी ठीक है, क्यों? क्योंकि ये अपोजिट साइड ऑफ पैरेललोग्राम क्या होती है, इक्वल होती हैं। तो क्या हो गया भाई, angle side angle, angle side angle, angle side angle property से क्या हो गया भाई, दोनों ट्रायंगल क्या होगी, कॉन्ग्रुएंट होगी। तो दोनों जब ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हुई तो angle one equal to angle, angle one equal to angle क्या हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। एंगल वन और एंगल सेवन कैसे, ये एक ट्रायंगल ये है, एक ट्रायंगल ये है, सी पी सी टी से जिनके जो सभी पार्ट्स हैं ट्रायंगल के वो इक्वल हो जाएंगे कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट, तो angle one equal to angle seven. तो हमने यहाँ पे लिख दिया angle one equal to angle seven. अब इस एंगल वन की जगह मैं एंगल टू लिख सकता हूँ। क्यों लिख सकता हूँ, क्योंकि angle one equal to angle two है, क्योंकि angle one equal to angle two है, शुरू में हमने किया था। तो इसकी जगह हमने एंगल टू लिख दिया, तो एंगल टू और एंगल सेवन क्या हो गए, इक्वल हो गए। देखो इस फिगर में क्या है, एंगल टू और एंगल सेवन इक्वल हो गए। अब क्या भाई, ये जैसे इक्वल हुए और ये दोनों क्या है, अल्टरनेट एंगल है, ये सॉरी कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है। कॉरस्पॉन्डिंग एंगल जब इक्वल हो जाते हैं तो लाइंस क्या होती हैं, पैरेलल हो जाती हैं। देखो करेंगे हम कैसे, देखो ये थी भाई, आ, ये थी पी ए और ये लाइन सेगमेंट था ऐसे सी क्यू, ठीक है, और इसने ये कट किया, एक ये ट्रांसवर्सल ऐसे गई, ठीक है। तो ये एंगल था, हमने प्रूव कर दिया ये angle two equal to angle seven, ठीक है। अब ये दो लाइनें हैं और ये ट्रांसवर्सल कट कर रही है, ये वाला और ये वाला एंगल होते हैं कॉरस्पॉन्डिंग एंगल। जब कॉरस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हो जाते हैं तो लाइंस क्या हो जाती हैं, पैरेलल हो जाती हैं। तो क्या हो जाएगा, A P parallel to C Q हो जाएगा। ये हमारा फर्स्ट पार्ट हो गया, angle two equal to angle seven, but these are corresponding angle, so A P parallel to C Q, A P parallel to C Q. और रीज़न मैंने बता दिया, जब कॉरस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हो जाते हैं तो लाइंस पैरेलल हो जाती हैं। अब हम प्रूव करेंगे कि A P C Q is a parallelogram, ये वाली A P C Q is a parallelogram. अब हमें ये गिवन है कि ए बी सी डी इज एक पैरेललोग्राम है, ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है, तो क्या होएगा, डी सी ए बी के पैरेलल होगा, डी सी ए बी के पैरेलल होगा। डी सी ए बी के पैरेलल है तो इसका जो पार्ट है, ये देखो ये पूरा, ये पूरा पैरेलल है, तो इसका पार्ट यानी कि पी सी और ए क्यू के पैरेलल हो जाएगा। अगर लाइंस पैरेलल है तो उनके पार्ट्स भी क्या हो जाएंगे, पैरेलल हो जाएंगे, यानी कि P C parallel to A Q, P C parallel to A Q. अब देखो P C parallel to A Q है और A P parallel to C Q अभी हमने पीछे प्रूव किया था, ये, ये प्रूव किया था ए पी पैरेलल टू। अब देखो ये बन गया हमारा पेयर कि भाई एक जो क्वाड्रिलेटरल है उसके पेयर्स क्या हो गए भाई, पैरेलल हो गए। तो क्या हो, अगर कोई क्वाड्रिलेटरल है उसके पेयर पैरेलल अगर हो जाएं तो इसका मतलब ये होता है कि वो एक पैरेललोग्राम है। हमने पे, पेयर अपोजिट पेयर वो क्या कर दिया भाई, ये ऐसे एक पैरेललोग्राम था, उसके जो अपोजिट पेयर थे लाइन, लाइन सेगमेंट वो हमने पैरेलल प्रूव कर दिए और तो वो क्या बन जाएगा, एक पैरेललोग्राम बन जाएगा। So A Q C P is a parallelogram. तो रीज़न भी आप लिख सकते हैं अगर लिखना चाहें। If both pair of sides are parallel, if both side, if both pair of sides of a quadrilateral are parallel then it is a parallelogram. ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो गया कि A Q C P, A Q C P is a parallelogram. अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। इस क्वेश्चन को आप एक दो बार देख लेना, समझ में आ जाएगा। ठीक है, थोड़ी सी प्रैक्टिस इसकी करनी पड़ेगी आपको। अब क्वेश्चन नंबर थ्री है, in the figure 11.34 A B C D J quadrilateral, एक क्वाड्रिलेटरल दे रखा है हमें A B C D in which, और इसमें क्या है, ए बी और ए डी इक्वल हैं, बी सी और डी सी इक्वल हैं। Diagonal A C and B D, जो डायगोनल है ए सी और बी डी वो इंटरसेक्ट कर रहे हैं ओ पर। ठीक है, हमने प्रूव करना है triangle A B C congruent to triangle A D C, triangle O B A O B congruent to triangle A O D, A C perpendicular to B D और ए सी बाइसेक्ट्स बी डी, ये हमने प्रूव करना है। अब आप फिगर से समझो पहले, देखो ए बी सी डी एक क्वाड्रिलेटरल है और इक्वल क्या है, ए बी इक्वल है ए डी के और बी सी इक्वल है डी सी के। ठीक है, ये हमें गिवन है, हमने प्रूव करना है। पहला पार्ट हमने प्रूव करना है A B C, A B C congruent to A D C, triangle A B C congruent to A D C, ये तो बिल्कुल ईजी है, तो हम ले लेंगे इन ट्राइंगल ए बी सी और ए डी सी, ये दोनों ट्राइंगल ले ली, ये साइड इसके इक्वल, ये साइड इसके इक्वल और ये जो बीच वाली साइड है ये कॉमन हो जाएगी, तो साइड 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 से दोनों ट्राइंगल क्या हो जाएंगी, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगी। बिल्कुल ईजी है ये तो। तो हम लिखेंगे भाई in triangle A B C and triangle A D C क्या हो गया, A B equal to A D, A B equal to A D given है, B C equal to D C, B C equal to D C ये भी गिवन है, और ए सी ए सी क्या आ गया दोनों में कॉमन आ गया, तो by side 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 congruency triangle A B C congruent to triangle A D C. तो फर्स्ट पार्ट तो बिल्कुल ईजी था। अब दूसरे पार्ट में हमने प्रूव करना है triangle A O B congruent to triangle A O D, A O B, A O B और ए ओ डी ये दोनों ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट हैं। ये भी बिल्कुल इजी है, देखो कैसे करेंगे, अभी अभी हमने प्रूव किया है क्योंकि triangle A B C congruent to triangle A D C, अभी ये प्रूव किया ना अभी हमने, ये लिख दिया हमने, तो ये दोनों कॉन्ग्रुएंट है ट्राइंगल, तो इनके जो सभी पार्ट वो इक्वल हो जाएंगे, यानी कि एंगल वन मान लिया मैंने इसको और इसको एंगल टू मान लिया, यानी कि ये वाला एंगल इस एंगल के इक्वल हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, सी पी सी टी से, क्योंकि ये दोनों ट्राइंगल क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। ये जो बड़ी जो दो ट्राइंगल थी ये कॉन्ग्रुएंट थी, इसलिए ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल हो जाएगा, angle one equal to angle two. अब क्या है, ए बी और ए डी इक्वल है, ए बी और ए डी ये भी क्या है, गिवन है, ये भी हमने लिख लिया गिवन। अब और तीसरी चीज़ क्या है भाई, ए ओ क्या आ गई, कॉमन आ गई, तो side angle side A O दोनों में है तो ये आ गया कॉमन, तो by side angle side, side angle side, ऐसे ही side angle side, side angle side property लग गई, तो triangle A O B congruent to triangle A O D. ठीक है, तो बिल्कुल इजी था ये भी। अब इसका नेक्स्ट पार्ट देखते हैं।
नेक्स्ट पार्ट में हमने प्रूव करना है इसका A C perpendicular to A B B D sorry A C perpendicular to B D यानी कि ए सी जो है वो बी डी पे परपेंडिकुलर है, ठीक है, और यानी कि 90 का एंगल बना रहा है, परपेंडिकुलर का मतलब 90 का एंगल। ये प्रूव करना है हमने, जो ये ए सी है वो बी डी पे नहीं, ये 90 का एंगल बना रहा है ये, ठीक है, ये 90 90 का एंगल। तो, तो कैसे करेंगे इसको, अब यहीं से करेंगे जो हमने अभी अभी प्रूव किया है, triangle A O B congruent to triangle A O D, दोनों ट्रायंगल क्या है, कॉन्ग्रेंट है, ए ओ बी और ए ओ डी। तो ये वाला एंगल, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल क्या हो जाएंगे भाई, इक्वल हो जाएंगे। कैसे हो जाएंगे, सीपीसीटी से, क्योंकि ये दोनों ट्रायंगल क्या है, कॉन्ग्रेंट है। तो ये वाला पार्ट इस पार्ट के इक्वल हो जाएगा, यानी कि angle A O B, A O B और एंगल ए ओ डी, ये वाला एंगल और ये वाला दो, दोनों एंगल क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। कैसे हो जाएंगे, सीपीसीटी से। तो अब क्या है भाई, अब ये क्या है भाई, ये एंगल बन क्या रहा है, देखो ऐसे जब कोई एंगल बनता है तो इन दोनों एंगल का सम कितना होता है, आप कहोगे 180 होता है, ये लीनियर पेयर बन रहा है, तो इन दोनों एंगल का सम कितना हो जाएगा 180। तो angle A O B plus A O D equal to 180। तो आपको पता है ए ओ बी और ए ओ डी इक्वल है, तो इस ए ओ डी की जगह मैं ए ओ बी लिख सकता हूँ क्योंकि ये दोनों इक्वल हैं, तो इसकी जगह मैंने ये लिख लिया। तो ए ओ बी और ए ओ बी क्या हो गया, twice of angle A O B, double हो गया। तो अब ये टू मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर जाके कर देगा डिवाइड, हमारे पास आ गया 90, यानी कि ए ओ बी, ए ओ बी कितना आ गया 90, ये 90 का एंगल आ गया, और ये भी कितने का होएगा 90 का, क्योंकि ये दोनों एंगल क्या थे, इक्वल थे, यानी कि ए ओ बी और ए ओ डी के आगे 90 आ गए। जब 90 का एंगल आ गया तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यही है कि A C perpendicular to B D, A C perpendicular to B D. अब नेक्स्ट है इसका फोर्थ पार्ट है, फोर्थ पार्ट में हमने प्रूव करना है ए सी बाइसेक्ट बी डी, जो ए सी है वो बी डी को आधा आधा बांट रहा है, यानी कि ओ बी और ओ डी इक्वल है, ए सी बी डी को आधा आधा बांट रहा है, बाइसेक्ट कर रहा है, ये प्रूव करना है। इसको भी ऐसे ही करेंगे। अभी अभी हमने प्रूव किया triangle A O B congruent to triangle A O D, दोनों कॉन्ग्रेंट है, तो कॉन्ग्रेंट है तो उसके कॉन्ग्रेंट, जो सी पी सी टी से तो कोरस्पॉन्डिंग पार्ट इक्वल हो जाएंगे, यानी कि O B equal to O D, O B equal to O D, O B equal to O D C, C P C T से, क्योंकि ये दोनों ट्राइंगल क्या है, कॉन्ग्रेंट है। अब ओ डी, ओ बी और ओ डी इक्वल हो गए, यानी कि ओ इसका मिड पॉइंट है, ओ इसका मिड पॉइंट है, यानी कि ये इसको बाइसेक्ट कर रहा है, ए सी बी डी को बाइसेक्ट कर रहा है। O is the mid point of B D, so A C bisects B D, ठीक है। तो ये हमारा ये सेकंड और थर्ड क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है।